देखो, two blocks connected by a spring case two, जिसमें कांस्टेंट फोर्स लग रही है। कौन से वाला केस बता रहा हूं अब मैं? कांस्टेंट फोर्स लग रही है। तो पहले तो क्वेश्चन के डिटेल्स के बारे में देखते हैं। क्वेश्चन क्या कह रहा है बेटा? इनिशियल कंडीशंस को ध्यान से एनालाइज करना। मान लो एक मास m1 है और ये मास m2 है, ठीक है।
हाँ।
इसकी वेलोसिटी भी इस इंस्टेंट पे जीरो है, इसकी वेलोसिटी भी इस इंस्टेंट पे जीरो है, और ये दोनों अपने, ये स्प्रिंग अपने नेचुरल लेंथ पे है, स्प्रिंग कांस्टेंट के है, और इस पे कांस्टेंट फोर्स लग रही है। क्या लग रही है? Constant force. अब ये क्वेश्चन HC Verma में भी है, इरोडोव में भी है। क्वेश्चन में जानते हो क्या पूछा है उन्होंने? मैक्सिमम इलोंगेशन इन स्प्रिंग। क्या पूछा है बेटा?
मैक्सिमम एलोंगेशन।
मैक्सिमम, ध्यान रखना क्या पूछा है, मैक्सिमम इलोंगेशन इन स्प्रिंग। मुझे मैक्सिमम इलोंगेशन इन स्प्रिंग से कुछ लेना देना नहीं है, मैंने कुछ और पूछा है। मैंने पूछा है write equation of motion, write equation of motion of M one and M two. उससे सब समझ में आएगा, उससे सब समझ में आएगा, हालांकि थोड़ा लंबा पड़ेगा, हाँ या ना, लेकिन जो मैं कर रहा हूं वो बिल्कुल जनरल चीज कर रहा हूं। मैक्सिमम इलोंगेशन इन स्प्रिंग तो इक्वेशन ऑफ मोशन से ही समझ में आ जाएगी। गॉट it और नॉट?
हाँ सर।
क्या मैं ये कह सकता हूं कि इस वाले पॉइंट को ले लो, एम वन, एम वन वाले पॉइंट को ले लो ओरिजिन, टी जीरो पे जो पॉइंट था, ये टाइम है टी जीरो वाला, हाँ या ना। टी जीरो के बाद टाइम टी पे ये एक्सिस है, टाइम टी पे ये मान लो कि ये एक्स वन लोकेशन पे है और ये एक्स टू लोकेशन पे है, चलेगा।
हाँ।
इधर लग रहा है एफ और बीच में सेपरेशन मान लो एल नॉट प्लस एक्स, इधर लग रहा है के एक्स, इधर लग रहा है के एक्स, ये भी चलेगा, हाँ या ना? Got it?
हाँ हाँ।
इसकी एक्सेलरेशन मान ली इधर की तरफ ए वन, इसकी मान ली इधर की तरफ ए टू, न्यूटन लॉ लगा दो, क्या हो जाएगा के एक्स। चलो कलर चेंज करते हैं, अच्छा लगेगा, एक ही कलर से मजा नहीं आता। K x is M one A one, That is M one D square x one by D T square
हाँ।
दूसरे का बन जाएगा F minus k x is m two a two, that is m two d square x two by d t square.
हाँ।
Got it?
हाँ हाँ।
उसके बाद x two minus x one is L naught plus x, double differential करेंगे d square x two by d t square minus d square x one by d t square is d square x by d t square. हाँ या ना?
हाँ।
अब d square x two by d t square minus d square x one by d t square, तो ये आ गया तुम्हारा f minus k x by m two minus k x by m one
हाँ।
is d square x by d t square. बेटा शिफ्टेड मीन वाली इक्वेशन बन रही है, तुम नोटिस करना, शिफ्टेड मीन वाली इक्वेशन बनेगी, चेक करो। Minus k one by m one plus one by m two into x चलेगा, Plus f by m two
हाँ। हाँ।
is d square x by d t square, is d square x by d t square चलेगा। अब लिख दो minus of omega square x plus f by m two, हाँ या ना? इसको ऐसे लिख सकता हूं मैं, minus of omega square common ले लो, ओमेगा स्क्वायर बन गया ना, ये चीज को ओमेगा स्क्वायर बोल दिया,
हाँ हाँ पता।
तो माइनस ओमेगा स्क्वायर कॉमन ले लिया, ये आ गया x minus f by m two omega square is d square x by d t square. अब SHM में हमने इक्वेशन करी थी शिफ्टेड मीन वाली, उस इक्वेशन से कंपेयर करो, वो इक्वेशन क्या कह रही थी, d square x by d t square is minus of omega square x minus c.
minus सी, हाँ।
तो ये x equal to c is the mean position, हाँ या ना?
हाँ।
और फिर इक्वेशन क्या बनती है, x minus c is equal to a sine omega t plus phi naught,
हाँ सर।
ठीक है। तो इससे हमारे पास x as a function of t क्या बनना चाहिए, x as a function of t बनना चाहिए f by m two omega square plus a sine omega t plus phi naught.
हाँ
Got it? Are you sure यहां तक समझ में आ रहा है?
हाँ।
पक्का?
हाँ।
Things are not that easy. नहीं, they are easy यार, मतलब कैसे कह सकते हो they are not easy? They are easy, they are, they are chill, they are practically freezing. अब दो initial condition, x at time t equal to 0 is 0 and dx by dt at time t equal to 0 is also 0 if you think over it. Why? दोनों रेस्ट से छोड़े थे,
हाँ हाँ सही बात है।
हाँ या ना? दोनों रेस्ट से छोड़े थे या नहीं छोड़े थे?
हाँ सर।
हाँ, तो इसका मतलब dx by dt भी जीरो होगा टाइम t जीरो पे, और x, x elongation था वो भी जीरो होगा टाइम t जीरो पे, हाँ या ना? अब इक्वेशन देखो, अब जो इक्वेशन आई है इससे देखो, इससे टाइम t जीरो डाल दें तो zero equal to F by M two omega square plus A sine phi naught बन गया, हाँ या ना?
हाँ। हाँ।
और dx by dt करूंगा तो क्या आएगा? dx by dt करूंगा तो ये आ जाएगा zero plus A omega
cos omega.
cos omega t plus phi naught.
हाँ।
अब ये कह रहा है dx by dt zero होना चाहिए टाइम t जीरो पे, तो इसका मतलब t जीरो पुट कर दो, तो ये आ गया A omega cos phi naught should be zero.
cos phi. हाँ।
A omega cos phi naught, cos phi naught zero होना चाहिए, फेज होना चाहिए जीरो से टू पाई के बीच में, टू पाई नॉट इंक्लूडिंग। तो जीरो कब होता है?
हाँ।
या तो नाइनटी पे या थ्री पाई बाई टू पे।
फाइव थ्री पाई बाई टू पे। हाँ।
तो दो फेज हैं इसमें, <laughs> या तो फेज नाइनटी पॉसिबल है या phase three pi by two possible है। चलेगा?
हाँ सर।
अब तुम ये बताओ साइन फाई नॉट क्या आ रहा है तुम्हारा? साइन फाई नॉट नेगेटिव आ रहा है इस इक्वेशन से?
हाँ नेगेटिव आ रहा है।
हाँ, साइन फाई नॉट तुम्हारा नेगेटिव आ रहा है यार। साइन नाइनटी तो वन होता था और sine three pi by two minus one होता था, नेगेटिव आ रहा है ना, इसका मतलब phase should be three pi by two, it should not be pi by two.
हाँ।
Initial phase की वैल्यू भी आ गई, इनिशियल फेज की वैल्यू कितनी आ गई? Three pi by two.
three pi by two.
चलेगा? और अगर ये थ्री पाई बाई टू है तो एम्पलीट्यूड पॉजिटिव ही रहता है, तो साइन थ्री पाई बाई टू यहां पे क्या लिख देना? माइनस वन। तो एम्पलीट्यूड की वैल्यू भी आ गई, एम्पलीट्यूड आ गया F by
M two omega square.
M two omega square. चलेगा?
हाँ सर।
अब इक्वेशन पे आ जाओ, x as a function of t की इक्वेशन पे। <laughs> ये इक्वेशन है,
हाँ।
इसमें फाई नॉट डाल दो थ्री पाई बाई टू और ए डाल दो F upon M two omega square. तो x as a function of t की इक्वेशन क्या बन रही है?
F upon M two omega square one minus cos omega t. बोलो हाँ।
हाँ एकदम सही।
Do you realize x will never become negative? X will never become negative. दिख रहा है?
हाँ सही है।
It will never become negative. Do you realize this in this particular question, in this particular question, although they have not asked that, but I want to talk about that. In this particular question, the spring will never compress. The spring will never compress. It started off with natural length. It will go to some value, then it will go to maximum elongation, then it will go to some value, and then it will come back to natural length. It will oscillate between natural length and maximum length. हाँ या ना?
हाँ।
It will not never compress. And unless you actually do it the way I am doing it, by writing the equation, you will not get it कि जो मैं बोलना चाह रहा हूं।
हाँ सर।
हाँ या ना?
हाँ हाँ।
भाई जो तुम और जुगाड़ तरीके से करोगे, इक्वेशन नहीं लिखोगे, तुम्हें क्या पता चलेगा कि x की वैल्यू तो यार पॉजिटिव रहेगी, नेगेटिव तो कभी हो ही नहीं रही। हाँ या ना?
हाँ।
इक्वेशन ऑफ मोशन लिख के करेंगे तभी तो होएगा जो मैं बकवास कर रहा हूं। तो जो x की जो इक्वेशन बन रही है वो ये इक्वेशन बन रही है। This thing will never go negative, the spring will never compress, it will always क्या बोलते हैं, एलोंगेटेड ही होगा। हाँ या ना? कंप्रेशन आना ही नहीं है उसमें।
हाँ।
और मैक्सिमम कंप्रेशन कितना होगा, सॉरी मैक्सिमम इलोंगेशन कितना होगा?
हाँ।
Can I say maximum elongation will be 2F upon M2 omega square. This is maximum elongation, जो कि आई थिंक इरोडोव में और HC Verma में पूछा गया था।
हाँ सर।
तो आंसर आ जाएगा 2F upon M2, omega square को लिख देना K upon M1 M2 upon M1 plus M2, ये आ जाएगा 2F M1 upon M1 plus M2 into one by K. चलेगा?
हाँ।
हालांकि मेरे वाला तरीका थोड़ा लंबा था, I agree, मैंने कब मना किया?
उन्होंने कैसे निकाला था?
मैं बताऊंगा, मैं बताऊंगा। सेंटर ऑफ मास फ्रेम से किया था, वो भी कराऊंगा। यहां तक का समझ में आ गया?
हाँ।
लिख लिया?
हाँ लिख लिया।
चलो, ये अभी कौन सा कंप्लीट हुआ है यार? मैंने क्या निकाला? ओ my God, मैंने XT निकाला है, x1t और x2t भी निकालेगा।
अरे।
किस्मत ही खराब है। क्या है?
तो भूल ही गए थे। एक्स टी बन रहा था, क्या बन रहा था यार बताइए। F upon
M two omega square
M two omega square one minus
cos omega t.
Cos omega t, और लिख देना M one D V one by D T is K x, चलेगा? तो लिख देना D V one is F upon M two omega square into M one into K, हाँ या ना? One minus cos omega t into d t, integrating v one is zero at time zero, velocity is v one at time t, ये हो गया v one is basically d x one by d t, ये आ जाएगा। ये ओमेगा स्क्वायर को लिख दो के अपॉन एम इफेक्टिव, तो ये आ गया M F upon M one plus M two बन गया, हाँ या ना?
हाँ हाँ।
यही बन रहा है।
हाँ सर वही बन रहा है।
और into T
ठीक।
minus F upon
nine.
M one plus M two, और फिर यहां पर एक ओमेगा आ जाएगा, साइन ओमेगा टी है तो साइन ओमेगा टी ही रहेगा, चलेगा यहां तक,
हाँ हाँ। हाँ यही आ रहा है।
यही आ रहा है। अब डी टी को ऊपर ले जाओ, इस पूरे डी टी को ऊपर ले जाओ, और x one is zero at time zero, location is x one at time t, यहां तक भी सही है।
हाँ सही है।
ये आ गया x one is F upon M one plus M two into t square by two minus F upon M one plus M two omega square, sine का कॉस बन गया, साइन का कॉस बन जाएगा, माइनस कॉस बन जाएगा, तो one minus cos omega t बन जाएगा,
हाँ कॉस बन जाएगा। हाँ। हाँ सर।
चलेगा हाँ या ना? तो x one as a function of t क्या आ रहा है, F upon M one plus M two into t square, half into this into t square, और फिर बन रहा है एक कांस्टेंट टर्म भी बन रही है F upon omega square M one plus M two, ये भी बन रहा है एक टर्म, चलेगा?
हाँ।
और फिर माइनस माइनस प्लस बन रहा है F upon M one plus M two into omega square cos omega t, ये भी बन रहा है, ये भी चलेगा।
हाँ।
ये एक्स वन टी बन रहा है, ये एक्स वन टी बन रहा है, ठीक है। और फिर एक्स टू टी क्या बन जाएगा, एक्स टू हो जाएगा L naught plus X plus X one. मैं नहीं कर रहा ये, I am not interested, I am not amused.
हाँ।
और देख लेना कोई कैलकुलेशन मिस्टेक तो नहीं करी है,
ठीक है सर।
ठीक है। रफ आइडिया तो है मुझे कि यही आंसर ऐसा था ही कुछ आंसर आएगा, ठीक है। यहां तक का समझ में आ गया
हाँ।
पक्का? अब सेंटर ऑफ मास फ्रेम से करते हैं। सेंटर ऑफ मास फ्रेम में मैं ये कहूं कि मान लो हमारे पास ये एम वन था, ये नेचुरल लेंथ था, टी जीरो पे तो नेचुरल लेंथ पे था ना,
हाँ।
और ये एम टू था और इस पे एफ लग रहा था। जब ये स्प्रिंग खींचे भी गा और इसकी वेलोसिटी जीरो थी, इसकी वेलोसिटी भी जीरो थी, पहले तो ये बताओ जब ये स्प्रिंग खींचे भी गा तो के एक्स तो इंटरनल फोर्स आएगी, के एक्स तो इंटरनल फोर्स आएगी, हाँ या ना?
हाँ।
तो एक्सटर्नल फोर्स तो एफ ही रहेगा।
हाँ।
इसका मतलब centre of mass, acceleration of centre of mass constant होगा।
हाँ।
तो क्या मैं कह सकता हूं acceleration of centre of mass क्या होगा? पूरा सेंटर ऑफ मास एक्सेलरेट कर रहा है F external upon M total से,
हाँ।
चलेगा?
हाँ हाँ।
और दोनों रेस्ट से छोड़े थे तो initial velocity of centre of mass कितना हो जाएगा? जीरो, हाँ या ना?
हाँ सर।
अब अगर तुम सेंटर ऑफ मास को रेस्ट पे कर रहे हो, अगर तुम सेंटर ऑफ मास के फ्रेम में जा रहे हो, तो क्या तुम ये कह सकते हैं, क्या हम ये कह सकते हैं कि इसका मतलब सेंटर ऑफ मास की एक्सेलरेशन नहीं होनी चाहिए? तो एक्सेलरेटिंग फ्रेम में अगर तुम बैठते हो तो क्या लगाते हो, क्या लगाते हो? एक्सेलरेटिंग फ्रेम के अंदर किसी बॉडी को बैठ के देखोगे तो क्या लगाओगे?
Pseudo pseudo force.
सूडो फोर्स लगाओगे। इसका मतलब सूडो फोर्स लगेगी। इस वाले पे कितनी सूडो फोर्स लगेगी, कितनी लगती थी?
M one A
Mass of body into negative of acceleration of reference frame.
reference frame. हाँ।
तो इस पे इधर की तरफ एक फोर्स लगेगी फ्री बॉडी डायग्राम में, कितनी लगेगी? एम वन एसीएम, हाँ या ना?
हाँ सर।
और इस वाले पे कितनी लगेगी? इस वाले पे जो लग रही थी वो तो लगानी ही है, हाँ या ना?
हाँ।
और एक और फोर्स डायग्राम में फोर्स लगेगी एम टू एसीएम, हाँ या ना?
हाँ।
तो अब इस पे तो लेफ्ट, लेफ्ट वाले पे तो एक फोर्स लगी, लेफ्ट की तरफ कितनी, इधर की तरफ M one F upon M one plus M two, और राइट वाले पे एक फोर्स लगी F minus M two और F upon M one plus M two कितनी लगी? M one F upon M one plus M two. तो इस पे भी सेम वैल्यू राइट में लगी, M one F upon M one plus M two. दोनों में M one F upon M one plus M two लग रही है फोर्स।
हाँ सर।
बात समझ में आई? और इस इंस्टेंट पे स्प्रिंग फोर्स कितनी है? जीरो। स्प्रिंग नेचुरल लेंथ पे है इस इंस्टेंट पे, इस पे वेलोसिटी जीरो है, इस पे वेलोसिटी जीरो है। अब तुम बताओ क्या होगा? लेफ्ट वाला लेफ्ट में एक्सेलरेट करेगा, राइट वाला राइट में एक्सेलरेट करेगा। बोलो हाँ।
हाँ।
लेफ्ट वाला लेफ्ट में एक्सेलरेट करेगा, ये पॉइंट क्या होगा इसका? एक्सट्रीम पोजीशन। क्या बनेगा बेटा ये? Extreme position. कौन सी एक्सट्रीम पोजीशन? राइट वाली। ये ऐसे SHM करेगा, ये इसकी मीन पोजीशन होगी। बोलो हाँ। यहां से ऐसे गया, फिर ऐसे आएगा, और ये अपने अपना SHM करेगा, ये ऐसे चालू होगा।
हाँ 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 समझ गया समझ।
समझ में आई बात या नहीं आई?
हाँ सर आ गया।
पक्का? ये इसकी मीन पोजीशन होगी। इसीलिए, इसीलिए थोड़ी देर पहले मैंने कहा था कि इस सिचुएशन में स्प्रिंग कभी कंप्रेस नहीं होता। कहा था या नहीं कहा था?
हाँ हाँ सर हाँ।
अब दिख रहा है कि वो कंप्रेस क्यों नहीं हो रहा।
हाँ।
और जो लेफ्ट वाला है उसमें SHM की इक्वेशन क्या लिखी जाएगी सोच के, उसकी SHM की इक्वेशन होगी A one cos omega T.
Cos omega T हाँ।
इसकी इक्वेशन होगी A one cos omega T, ये एम्पलीट्यूड ए वन हो गया, हाँ या ना?
हाँ।
और इसकी SHM की इक्वेशन क्या होगी? ये ए टू होगा तो इसकी होगी minus A two
Cos omega.
Cos omega T. क्यों? क्योंकि टी जीरो पे ये अपने नेगेटिव एक्सट्रीम पे है और ये वाला अपने पॉजिटिव एक्सट्रीम पे है। एक्स वन टी में देखो plus A one cos omega T है ये चीज। बात समझ में आई या नहीं आई?
हाँ सर।
पक्का?
हाँ।
Are you sure?
हाँ सर हाँ।
कोई कंफ्यूजन यहां तक?
नहीं।
हाँ, तो इस क्वेश्चन में क्या पूछा था पहले तो अब अच्छी से फील आ गई कि इसमें हो क्या रहा है। और बाय द वे ये सेंटर ऑफ मास के फ्रेम में हो रहा है। सेंटर ऑफ मास खुद कितने से एक्सेलरेट हो रहा है? एसीएम से, हाँ या ना?
हाँ।
Got it?
हाँ सर।
अब अगर किसी ने ये पूछा होता कि मैक्सिमम इलोंगेशन इन स्प्रिंग कितना है, यही तो पूछा था उन्होंने, तो यही पूछा था। मैं तो पूरी इक्वेशन के ऊपर महाभारत करने बैठ गया, हल चलाने बैठ गया। किसान है भाई, हल ही चलाएंगे, समझ में आ रहा है? <laughs> तो मैंने तो हल चला दिया, हल के हल जाए भाड़ में। मैं जो ये कह रहा था कि अब सेंटर ऑफ मास फ्रेम में उन्होंने क्या पूछा था, उन्होंने पूछा था क्या पूछा था, मैं भूल गया मैं।
मैक्सिमम एलोंगेशन।
हाँ, मैक्सिमम इलोंगेशन पूछी थी स्प्रिंग में। क्या मैं ये कह सकता हूं उसे बेसिकली ये वैल्यू और ये वैल्यू का सम चाहिए।
हाँ।
ये x1 हो गया, ये x2 हो गया। अब क्या मैं कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी लगा सकता हूं इस सिचुएशन से इस सिचुएशन के बीच में? हाँ या ना? क्या कहूंगा, क्या कहूंगा भाई, यहां पर भी वेलोसिटी जीरो और यहां पर भी वेलोसिटी जीरो, यहां पर भी वेलोसिटी जीरो।
हाँ हाँ। यहाँ पे भी यहाँ पे भी
मैं कहूंगा work done by forces is gain in potential, gain in potential energy of the spring only.
हाँ ये नहीं। हाँ ओनली स्प्रिंग।
हाँ, अब इस वाले डिस्टेंस को पूरे को x1 बोल दिया, इस पूरे को x2 बोल दिया। वर्क डन बाय फोर्सेस, क्या मैं कह सकता हूं वर्क किसने किया? m1F upon m1 plus m2 ने किया, into x1 into cos zero. दूसरे ने कितना किया? m1F, ये भी m2 नहीं है, m1F upon m1 plus m2 ने किया, ये कांस्टेंट फोर्स है ना, into x2 into cos zero.
हाँ सर। हाँ।
इस gain in total energy of spring कितना हो जाएगा? स्प्रिंग में टोटल इलोंगेशन काउंट करते थे ना, तो x1 plus x2 का होल स्क्वायर। बच्चे कहेंगे सर इससे निकलेगा कैसे? यार उसने x1 plus x2 पूरा पूछा है, तो तुम्हें दिखाई दे रहा है दोनों में x1 plus x2 common आके कट गया,
हाँ।
तो ये आंसर आ गया सीधा m1F, m1F upon m1 plus m2 into 2 by k is x1 plus x2, that should be A. हाँ या ना? कौन से वाला A भाई? जो मैंने किया था उसमें ये वाला A, हाँ या ना?
हाँ सर। हाँ।
ये A भी नहीं है, सॉरी, ये 2A होगा, इसका ट्वाइस हुआ ना। अरे समझे नहीं, ये A था एक्चुअली मेरा तो, हाँ या ना? तो मैं, और ये यहां से चालू होता था और मैक्सिमम इलोंगेशन होती थी, फिर नेचुरल लेंथ आती थी, तो ये मैक्सिमम इलोंगेशन थी ना।
हाँ। हाँ सर। हाँ।
हाँ, टू ए, टू ए हुआ ना, एक्स की वैल्यू मैक्सिमम कितनी हो रही है? टू ए, तो टू ए हो गया two F upon M two omega square, तो that is two F M one upon M one plus M two K, two F M one upon M one plus M two K. हाँ सही तो है, गॉट इट और नॉट?
हाँ सर।
लेकिन जो इन्होंने सिर्फ आंसर निकालने के लिए किया है किताब में, उससे तुम्हें कुछ समझ में नहीं आया कि SHM कैसे हो रहा है। आया नहीं, उन्होंने तो सीधा आंसर निकाला, जो पिंक वाला पार्ट है वो किया है, वो समझाया भी नहीं है कि एग्जैक्टली हो क्या रहा है। ये पार्ट, ये डायग्राम तो बिल्कुल ही नहीं बनाया है कि देखो जो SHM हो रहा है वो कैसा हो रहा है, ऐसे हो रहा है, हाँ या ना, इसका ऐसे हो रहा है, ये नहीं बताया है। यहां तक का समझ में आ गया कि नहीं आ गया?
हाँ।
अब तुम ये बता दो लेफ्ट वाले की इक्वेशन कैसे लिखनी है, लिखनी चाहे तो ये हो जाएगी minus A one, minus A one नहीं sorry plus A one cos omega t. ये किसके रिस्पेक्ट में है? सेंटर ऑफ मास के।
Centre of mass.
Displacement of centre of mass क्या हो जाएगा? Half A C M T square. तो this should be displacement of x one with respect to ground, हाँ या ना?
हाँ सर।
और displacement of x two with respect to ground क्या होना चाहिए? ये हो जाना चाहिए half A C M T square plus minus minus A two minus A two cos omega t. बोलो हाँ।
हाँ।
Do you realise this quantity is ACM?
हाँ।
ये क्वाड्रेटिक वाली टर्म क्यों आ रही है? क्योंकि acceleration of centre of mass constant है, तो half ACM T square वाली टर्म आ रही है।
हाँ सर।
मजा आया कि नहीं आया ये बताओ?
हाँ सर। हाँ
आया, ठीक है। चलो अब इसी बात पे एक एचसीवी का क्वेश्चन करते हैं। सॉल्व्ड वाला तो मैंने करा दिया, अब एक अनसॉल्व्ड वाला करेंगे, ठीक है। हाँ बेटा, तो this is your HC Verma question, question number 52, question number 52 क्या बोल रहा है भाई? Consider the situation of the previous problem. ठीक है, ठीक है, डायग्राम बना दिया। Suppose the block of M1 is pulled by a constant force F1। M1 वाले को इधर की तरफ F1 लगा दिया और M2 वाले को इधर की तरफ F2 लगा दिया, चलेगा?
हाँ।
और ये वेलोसिटी जीरो है, ये वेलोसिटी जीरो है, ये अभी नेचुरल लेंथ पे है एल नॉट पे, और maximum elongation so that that the spring will suffer पूछा है, हाँ या ना?
हाँ।
तो कैसे स्टार्ट करूंगा मैं? अपने अपने तरीके से करेंगे पहले तो। क्या कर रहा है भाई? अपने तरीके से करेंगे तो क्या होगा? ये M1 है, ये स्प्रिंग है, ये M2 है, इधर फोर्स लग रहा है F1, इधर फोर्स लग रहा है F2, ये है नेचुरल लेंथ, इसको ले लो ओरिजिन, चलेगा?
हाँ सर।
टाइम टी पे मान लो कि M1 चला गया x1 पे और M2 चला गया x2 पे, ये डिस्टेंस हो गया L naught plus x, हाँ या ना?
हाँ।
तो क्या मैं कह सकता हूं कि लेफ्ट हैंड वाले की न्यूटन लॉ की इक्वेशन बन जाएगी के एक्स, लेफ्ट वाले की हो जाएगी K X minus F one is M one D square X one by D T square, right वाले की हो जाएगी F two minus K X is M two D square X two by D T square, चलेगा?
हाँ।
उसके बाद x two minus x one is L naught plus x हो जाएगा, तो ये आ जाएगा d square x two by d t square minus d square x one by d t square is d square x by d t square. अब वैल्यू डाल दी, d square x by d t square बन जाएगा F two by M two minus k x by M two minus k x by M one minus minus plus F one by M one, चलेगा?
हाँ।
तो इसको कंपेयर कर, और इस d square x by d t square ये आ गया minus of k by reduce mass into x plus F one by M one plus F two by M two, ये भी चल गया, ठीक है।
हाँ।
इसको लिख दिया ओमेगा स्क्वायर, इसको लिख दिया ओमेगा स्क्वायर, तो इसको लिख दिया minus of omega square x minus F one by M one plus F two by M two into one by omega square is d square x by d t square. हाँ या ना?
हाँ हाँ।
ओमेगा हो गया root of k by reduce mass. उसके बाद इसकी इक्वेशन क्या बना दूंगा, x की, x की इक्वेशन हो जाएगी F one by M one plus F two by M two
One by omega square
into one by omega square plus A sine omega t plus phi naught.
हाँ।
उसके बाद टी, टी जीरो पे x की वैल्यू क्या है हमारी, जीरो, तो zero equal to C plus A sine phi naught हो जाएगा, हाँ या ना?
जीरो।
इस पूरे को सी बोल दिया यार। और d x by d t क्या हो जाएगा, d x by d t कह रहा है हैंग हो गया,
आपका स्क्रीन चला गया।
अरे रुक जाओ ना, वो वन नोट रीस्टार्ट हो गया बेटा। उसने कहा क्या पढ़ा दिया तुमने आज, हाथ खड़े कर दिए उसने। <laughs>
Phase three pi by two आ गया।
ठीक है, और phase again three pi by two आ जाएगा, क्योंकि इसमें डिफरेंशिएट करोगे तो A omega cos phi naught equal to zero होना चाहिए, तो फाई नॉट या तो नाइन्टी होगा या थ्री पाई बाई टू होगा। तो फिर हमने कहा कि साइन फाई नॉट नेगेटिव होना चाहिए, तो इसका मतलब three pi by two phase होगी, ये गलत है, हाँ या ना? तो इक्वेशन सीधा बन जाएगी C one minus cos omega t, got it और नॉट? तो मैक्सिमम इलोंगेशन क्या हो गया, two C, that is two times C कितना हो गया, रिकॉर्डिंग हो रही है नहीं हो रही है?
तो स्क्रीन नहीं आ रहा।
तो बोलो ना यार।
सर मैंने बोला तो था, आपने बोला रीस्टार्ट हो रहा है।
अच्छा ओ रीस्टार्ट हो गया था वहीं पे, अब रिकॉर्डिंग हो रही है?
हाँ।
ओके, मैं क्या बोल रहा था? हाँ ये यहां तक का समझ में तो आ गया ना, पिछले जैसा ही तो किया है यार।
हाँ हाँ। हाँ एकदम सेम।
मैंने कह दिया सी, इसको बोल दिया सी, इसको बोल दिया सी, तो C plus A sine phi naught is zero, x zero at time t zero, हाँ या ना? और फिर d x by d t क्या हो जाएगा, वो भी जीरो क्योंकि दोनों रेस्ट से चालू हुए, तो ए ओमेगा, ए ओमेगा और टी जीरो पुट कर दिया तो cos phi naught should be zero at time t zero, तो initial phase three pi by two हो गया, थ्री पाई बाई टू हो गया तो इक्वेशन क्या बन जाएगी, दिस होल थिंग, हाँ तो ये हो जाए, ये इक्वेशन बन जाएगी ना C one minus cos omega t, और मैक्सिमम इलोंगेशन क्या हो जाएगा
हाँ। ए। हाँ वही। टू सी।
टू सी, तो दैट विल बी टू, और सी कितना हो गया F one by M one plus F two by M two, omega square बोल रहा है, ओमेगा स्क्वायर क्या होगा K upon M one M two upon M one plus M two. अब एलसीएम ले लो तो क्या आ रहा है two M two F one plus M one F two upon M one, M one M, M one plus M two बचेगा इंटू के। क्या मैं कह सकता हूँ यही आंसर दिया हुआ था? चेक करो, ये दिया हुआ है ना, हाँ या ना? लेकिन मैंने किस तरीके से किया, मैंने इक्वेशन मेथड से किया है। किससे किया है बेटा? अरे सुन तो ले यार, हेलो कोई सुन रहा है?
हाँ इक्वेशन, इक्वेशन वाले थे।
हाँ इक्वेशन वाले मेथड से किया है। सेंटर ऑफ मास वाले फ्रेम से
उससे भी हो जाएगा।
उससे हो जाएगा,
हाँ हाँ।
चलो करा ही देते हैं। ये एम वन था, ये एम वन था, इस पे क्या लग रहा था एफ वन, ये नेचुरल लेंथ था ना, ये एम टू था, इस पे लग रहा था F two. Acceleration of centre of mass ले लो, कितना F two minus F one upon M one plus M two. अब सेंटर ऑफ मास को रेस्ट पे करना है, तो मैंने कहा भाई सेंटर ऑफ मास हो गया रेस्ट पे, तो इसके ऊपर फोर्स कितना लगेगा, इधर की तरफ लगेगा एफ वन तो लग ही रहा है, साथ में एम वन ए सी एम, और इस पे क्या लगेगा एफ टू तो लग ही रहा है, minus of M two A C M. तो ये फोर्स कितना हो गया F one plus M one F two minus F one upon M one plus M two.
M one F one plus M two F one, और फिर हो जाएगा plus M one F two minus M one F one, M one F one cut जाएगा तो ये हो जाएगा M two F one plus M one F two upon M one plus M two. चलेगा बेटा?
हाँ सर।
और राइट वाले पे F two minus F two minus F one upon M one plus M two, ये हो जाएगा M one F two plus M two F two minus, अबे रुक जाओ यार, एम टू भी तो था यहाँ पर, भूल गया, minus M two F two, M two F two cut जाएगा तो ये हो जाएगा M one F two minus minus plus M two F one upon M one plus M two. तुमने नोटिस किया ये दोनों फोर्स सेम है, ये दोनों फोर्स सेम है, हाँ या ना?
सेम है सेम है।
तो हम ये कह सकते हैं सेंटर ऑफ मास रेस्ट पे है, यहां पर इस पे इधर फोर्स लग रही है कुछ, इस पे इधर फोर्स लग रही है कुछ, और ये नेचुरल लेंथ पे है, हाँ या ना?
हम्म, हाँ हाँ।
और ये भी एफ लग रहा है, ये भी एफ लग रहा है, ये एफ ये हो गया, हाँ या ना?
हाँ।
अब ये ऐसे SHM करेगा
हाँ सर, हाँ समझ आ गया।
और ये भी ऐसे करेगा, ये एक्स वन ले लेना, ये एक्स टू ले लेना, हम कहेंगे लेफ्ट वाले पे वर्क डन हो जाएगा एफ एक्स वन, राइट वाले पे वर्क डन हो जाएगा एफ एक्स टू, सिस्टम पे वर्क डन क्या हो जाएगा F X one plus F X two is gain in total energy of the spring, that is half K X one plus X, X two का स्क्वायर, क्योंकि यहाँ पर भी वेलोसिटी जीरो, यहाँ पर भी वेलोसिटी जीरो, हाँ या ना? तो, अ, मैक्सिमम इलोंगेशन आ जाएगा two F by K, That will be two, और एफ को लिख दिया M one F two plus M two F one upon M one plus M two divided by K.
ji.
How is that? ज्यादा जल्दबाजी तो नहीं कर दी?
नहीं सर। हाँ।
आसान था।
हाँ सर।
और सेंटर जो अगर ग्राउंड फ्रेम में देखें तो SHM नहीं है, ग्राउंड फ्रेम में पार्टिकल को देखें तो SHM नहीं है, क्योंकि उसके अंदर तो half A C M T square वाली इक्वेशन आ जाएगी।
नहीं है। हाँ।
अच्छा इसमें देखो, ध्यान से देखो, इनिशियल वेलोसिटी जीरो दी थी दोनों की, अगर इनिशियल वेलोसिटी भी दे देते और कांस्टेंट फोर्स भी लगा देते तो एक्स वन टी के अंदर तीन, तीन ऐसे टर्म आते, एक लीनियर फंक्शन ऑफ टी, एक क्वाड्रेटिक फंक्शन ऑफ टी और एक साइन ओमेगा टी टाइप या कॉस ओमेगा टी टाइप। बोलो हाँ, समझ गए ना?
हाँ हाँ वो समझ गया, समझ।
वो, वो, वो बिल्कुल ही मतलब हद कर दी, वो एकदम से क्या हो गया, हद कर दी।
हाँ।
हमने इनिशियल वेलोसिटी भी दे दी, हमने, हमने एक्सटर्नल फोर्स भी लगा दी किसी एक पे या दोनों पे, हाँ या ना?
Got it और नॉट?
हाँ सर।
अच्छा, अब एक लास्ट केस होता है, लास्ट केस सबसे आसान केस है, इसीलिए कई बार लोग छोड़ देते हैं। सबसे लास्ट केस तो ये हो गया कि ये हमारे पास पार्टिकल्स हैं और ये नेचुरल लेंथ है एल नॉट, हाँ या ना, ठीक है। और इसको इलोंगेट किया, इलोंगेट करके छोड़ दिया। अब समझ में आ रहा है
हाँ।
भाई, इसने क्या कर दिया, इसको इलोंगेट कर दिया कि L naught plus X naught कर दिया और यहां से रिलीज कर दिया रेस्ट से, रिलीज कर दिया रेस्ट से। समझ में आ रहा है?
हाँ सर।
इसमें दोनों का SHM भी होगा, ग्राउंड फ्रेम में भी, इसमें प्रॉब्लम नहीं आएगी क्योंकि रेस्ट इनिशियली वेलोसिटी जीरो है, इसकी भी, इसकी भी वेलोसिटी जीरो है, हाँ या ना?
हाँ।
डू यू रियलाइज कि ये SHM कैसे करेंगे? एक काम करते हैं, थोड़ा डायग्राम अच्छा बना दे तो अच्छा लगेगा शायद। अ, ये लगा लो, ये नेचुरल लेंथ थी, ये नेचुरल लेंथ थी, चलेगा? तो यहाँ पे थे इनिशियली, हाँ या ना? अब टी जीरो पे दोनों की वेलोसिटी जीरो है, दोनों की वेलोसिटी जीरो है, तो तुम्हें समझ में आना चाहिए कि लेफ्ट वाला कैसे SHM करेगा, वो यहां से आएगा ऐसे, हाँ या ना?
हाँ।
और जो ये लेफ्ट वाला है, राइट वाला क्या करेगा, वो यहां से जाएगा ऐसे,
हाँ।
हाँ या ना?
हाँ।
Got it?
हाँ हाँ।
और साथ में मैं ये भी कह सकता हूँ टाइम पीरियड ऑफ SHM तो डायरेक्टली क्या हो जाएगा, two pi root reduced mass by K चलेगा। साथ में मैं कह सकता हूँ एक्स टी की इक्वेशन क्या बन जाएगी, एक्स टी की इक्वेशन बननी चाहिए X naught cos omega T, हाँ या ना? टी जीरो पे मैक्सिमम इलोंगेशन पे है, हाँ या ना?
हाँ।
और फिर जब क्या बोलते हैं एक्स हो गया elongation in spring as a function of T, elongation in spring as a function of T, वो कॉस ओमेगा टी का इक्वेशन बनना चाहिए क्योंकि वो मैक्सिमम से चालू हो रहा है, हाँ या ना?
हाँ हाँ। हाँ सर।
और फिर हमारा, अ, टी बाई फोर पे वो नेचुरल लेंथ पे आएगा, फिर टी बाई टू पे माइनस एक्स नॉट हो जाएगा, हाँ या ना?
हाँ।
एक्स टी की वैल्यू माइनस एक्स नॉट हो जाएगा। साथ में ये भी कह सकता हूं कि इस वाले का एम्पलीट्यूड होना चाहिए ए वन, इस वाले का होना चाहिए ए टू, एक इक्वेशन तो हो जाएगी A one plus A two should be x naught, और एक इक्वेशन हो जाएगी M one A one should be M two A two. चलेगा?
हाँ।
Got it?
हाँ।
इससे तुम्हारे पास आ जाएगा A one is equal to A one equal to M two x naught upon M one plus M two and A two equal to M one x naught upon M one plus M two.
By M one percent
Moreover left वाले की इक्वेशन बनेगी minus A one cos omega t, और राइट वाले की इक्वेशन बनेगी plus A two Cos omega t.
minus A one cos omega t. हाँ। Positive plus A two.
और इसमें, इसमें एसीएम नहीं है तो half ACM T square centre of mass वाला भी नहीं आएगा, और वीसीएम भी नहीं है तो वीसीएम टी वाली डिस्प्लेसमेंट भी नहीं आएगी।
हाँ।
तो क्या मैं ये कह सकता हूं जो एक्स वन टी और एक्स टू टी आएगा ग्राउंड फ्रेम में, उसमें भले ही शिफ्टिंग आ जाए, शिफ्टिंग आ जाए, लेकिन, लेकिन इक्वेशन जो टाइम वाला वेरिएबल होगा वो minus A one cos omega t होगा और plus A two cos omega t होगा, तो वो भी SHM है with respect to ground also.
हाँ। शिफ्टिंग आ जाए। हाँ। Ground भी। हाँ।
हाँ या ना?
हाँ सर।
ठीक है कि नहीं है?
हाँ।
तो this, this is most fun वाला पार्ट अगर तुम देखा जाए तो, हाँ या ना?
हाँ।
ठीक है, तो, तो ये वाले पार्ट हो गए। ठीक है, तो एक ये वाला पार्ट भी हो गया। चलो एक क्वेश्चन और करते हैं, then this topic would be over. Okay, try this question. You have got 3-4 minutes, try this question. At least try to understand this question, then, then I can come and explain. Okay बेटा, क्वेश्चन है, a block attached to a spring is kept on smooth horizontal surface. Now the free end of the spring is pulled with constant velocity u horizontally. Then the maximum energy stored in the spring block system during subsequent motion is. इसका मतलब maximum energy of spring and maximum kinetic energy of block का सम करना है बेसिकली, हाँ या ना?
हाँ।
स्प्रिंग की एनर्जी और ब्लॉक की एनर्जी का जो सम का मैक्सिमम है वो वैल्यू निकालनी है। Got it?
हाँ सर।
अब दो मिनट बैठ के अगर सोचोगे तो तुम्हें रियलाइज हो जाएगा ये पूछा क्या है। कैसे? इनिशियल सिचुएशन है, ये मास m है, इसकी वेलोसिटी जीरो है, ये स्प्रिंग है और इसका ये वाला एंड कांस्टेंट वेलोसिटी से चल रहा है, हाँ या ना? कांस्टेंट से चल रहा है या नहीं चल रहा है?
हाँ।
अभी स्प्रिंग फोर्स कितनी है? जीरो, क्योंकि ये नेचुरल लेंथ पे है।
तो इसका मतलब यहां पर एक्सटर्नल फोर्स कितनी लगनी चाहिए? जीरो।
हाँ।
अब स्प्रिंग थोड़ा खिंच जाएगा, स्प्रिंग थोड़ा खिंच जाएगा, तो हम ये कह सकते हैं, क्या मैं ये कह सकता हूं कि जब मान लो ये स्प्रिंग में इलोंगेशन आ गया एल नॉट प्लस एक्स, तो इधर फोर्स लगेगा के एक्स, इसका मतलब एफ एक्सटर्नल भी के एक्स के बराबर होना चाहिए, क्योंकि this point is moving with constant velocity, हाँ या ना?
हाँ।
F external should be almost equal to K x. तो एक्सटर्नल फोर्स वेरिएबल है, एक्सटर्नल फोर्स वेरिएबल है।
हाँ।
अब जब तक एफ एक्सटर्नल राइट साइड में लगेगी तब तक एफ एक्सटर्नल सिस्टम के ऊपर पॉजिटिव वर्क डन करेगा। ये समझ में आया? क्योंकि जो ये वाला पॉइंट है जहां पर एफ एक्सटर्नल लग रही है उसका डिस्प्लेसमेंट हमेशा राइट में है।
हाँ।
तो एक पॉइंट ऐसा आएगा कि जब स्प्रिंग खिंचा खिंचा, एक पॉइंट ऐसा आ गया जहां पर स्प्रिंग के अंदर मैक्सिमम इलोंगेशन हो गया, X naught plus maximum elongation. उस इंस्टेंट पे एफ एक्सटर्नल इधर लग रहा है, हाँ या ना, इधर के एक्स मैक्सिमम लग रहा है और इस वाले पॉइंट की स्पीड you है, उसके बाद यहां पे फोर्स के एक्स लग रहा है, हाँ या ना, मैक्सिमम इलोंगेशन है तो इसका मतलब दोनों की वेलोसिटी you है। ये भी समझ में आया?
हाँ।
लेकिन अगर पीछे वाले की वेलोसिटी you है और के एक्स लग रहा है तो और एक्सेलरेट करेगा या नहीं करेगा?
हाँ।
अब ये दोबारा नेचुरल लेंथ पे आएगा, अब ये दोबारा नेचुरल लेंथ पे आएगा। जब ये नेचुरल लेंथ पे आएगा, हाँ या ना,
हाँ।
तब जो v होगा ये v निकालना पड़ेगा। क्यों? क्योंकि दिस इज द पॉइंट जहां पर, अ, f जीरो हो जाएगा और के एक्स भी जीरो हो जाएगा। चलेगा नहीं चलेगा?
हाँ।
उसके बाद ही दबने लगेगा। तो फिर क्या मैं कह सकता हूं, इसके बाद एफ एक्सटर्नल की डायरेक्शन चेंज हो जाएगी, इसका मतलब सिस्टम के ऊपर नेगेटिव वर्क करने लगेगा। तो यहां तक एक्सटर्नल वेरिएबल एक्सटर्नल ने सिस्टम को एनर्जी दी है। तो बच्चे, बच्चों ने ये कहा मुझसे डाउट पूछते हुए कि सर हमें ये क्वेश्चन में टेक्निकली मैक्सिमम मिनिमा लगाना है, half K X square plus half M V square पे मैक्सिमम मिनिमा लगा दो। मैंने कहा no, easier way would be you realize the instant when the system will have total maximum energy. That instant will be when the F external will change the direction. And उस इंस्टेंट पे x की वैल्यू ही नहीं चाहिए क्योंकि x की वैल्यू जीरो होगी उस टाइम पे, सिर्फ v की वैल्यू चाहिए। बोलो हाँ।
हाँ।
That is that is the question. This is not an easy question. You have to think a lot. Okay, you have to think a lot. हाँ या ना? और इस क्वेश्चन में मुझे v निकालना है जब दोबारा नेचुरल लेंथ पे आए तब, ठीक है कि नहीं है?
हाँ।
मैथमेटिकल वे से निकालें जैसे हमने अब तक क्वेश्चन करे हैं।
हाँ सर।
भाई ये क्या हो गया, इसको कॉपी कर लेते हैं ना। ये क्वेश्चन है, ओके ठीक है। सपोज करो ये था m, ये था L नॉट और ये जा रहा था u से, इसकी वेलोसिटी थी जीरो, चलेगा। फिर कभी लोकेशन पे कह दिया ये हो गया x1 और ये हो गया L नॉट प्लस x, हाँ या ना?
हाँ।
और ये u से जा रहा था कांस्टेंट वेलोसिटी से, तो ये डिस्प्लेसमेंट कितना हो जाएगा ut। अब मैं ये कह सकता हूं kx is m d square x one by d t square, और मैं ये कह सकता हूं L naught plus U T, L naught plus U T is x one plus L naught plus x, हाँ या ना? नहीं समझे?
हाँ। हाँ समझ गया।
तो U T is x one plus x, तो इसको डबल डिफरेंशिएट करूं तो यही कह दूंगा d square x one by d t square plus d square x by d t square is zero. तो इसको लिख दिया मैंने minus m d square x by d t square, चलेगा?
हाँ।
तो x as a function of t क्या आ गया, a sine omega t plus phi naught, omega क्या आ गया, root of k by m. उसके बाद मैंने कहा ए साइन फाई नॉट हो गया zero and A omega cos phi naught हो गया यू।
चलेगा?
हाँ।
इससे फेज हो गई या तो जीरो या वन एट्टी, फेज हो जाएगी जीरो क्योंकि हमारा कॉस फाई नॉट है पॉजिटिव, कॉस वन एट्टी माइनस वन होता है। तो एक्स टी की इक्वेशन हो गई u by omega sine omega t. चलेगा?
हाँ हाँ।
मुझे एक्स वन टी चाहिए। अब यहां पे आ जाओ, एक्स वन आ गया u t minus u by omega sine omega t. मुझे क्या चाहिए था? मुझे वेलोसिटी v चाहिए जब ये दोबारा नेचुरल लेंथ पे आए, हाँ या ना?
हाँ।
तो पहली चीज तो ये नेचुरल लेंथ पे कब आएगा? जब x की वैल्यू जीरो होनी चाहिए। तो या तो ओमेगा टी जीरो होना चाहिए या ओमेगा टी वन एट्टी होना चाहिए। बोलो हाँ। या तो टाइम टी जीरो पे है या, या हमारा ओमेगा टी, अ, पाई हो गया तब भी जीरो है, हाँ या ना? साइन वन एट्टी जीरो होता है। तो दूसरा टाइम निकाल लिया मैंने, ये वाला टाइम निकाल लिया, this time is pi by omega. Got it और नॉट? ये गॉट इट, ये समझ में आया है? नहीं समझा।
नहीं सर फिर से बताना।
ओ भाई ये, ये एक्स है, एक्स क्या है? इलोंगेशन।
हाँ।
इलोंगेशन जहां पर जीरो हो रही है ना, इनिशियली जीरो थी और कुछ देर बाद फिर जीरो हुई, तब वेलोसिटी v निकालनी थी ना, क्योंकि उसके बाद कंप्रेशन चालू होगी।
अच्छा हाँ।
तो जब इलोंगेशन जीरो हुई तो मैंने इलोंगेशन जीरो की वैल्यू डाल दी, omega t sine omega t zero डाल दिया। तो या तो टी जीरो पे है या टी अगली बार कब होगा, पाई बाय ओमेगा पे। तो मैंने कहा पाई बाय ओमेगा पे मुझे वेलोसिटी चाहिए। वेलोसिटी क्या चीज है? D x one by d t. Velocity क्या चीज है? D x one by d t. जरा वी निकालना, ये हो जाएगा u minus u by omega into omega cos omega t, हाँ या ना?
हाँ।
ये हो गया u minus u cos omega t, और जहां पर कॉस ओमेगा टी पाई होना चाहिए तो इसकी वैल्यू कितनी आ गई? V is two U.
two you. हाँ।
कितनी आ गई? Two you.
Two you.
तो इसका मतलब इसकी वेलोसिटी इस इंस्टेंट पे कितनी है? Two you. और स्प्रिंग में इलोंगेशन कितनी है? जीरो। इसका मतलब सिस्टम की टोटल एनर्जी कितनी है?
ज़ीरो।
हाफ एम टू यू का square plus zero. This is the maximum energy imparted by the external force to the system.
Spring system.
System कितना आ रहा है? Two M U square, two M U square.
कैसा रहा?
हाँ सर।
बहुत बुरा हुआ? बोल दो कि हाँ सर बहुत बुरा हुआ है। तो आया है समझ में नहीं आया है?
हाँ सर समझ आ गया।
टफ था?
हाँ सर।
हाँ था ना। पूरा लिख लिया?
दो सेकंड सर।
कहीं समझ में ना आया हो तो बता देना मुझे कि ये क्या किया सर आपने। पहले एक्स टी की इक्वेशन लिखी u by omega sine omega t, फिर एक्स वन की इक्वेशन लिखी u t minus u by omega sine omega t, d x one by d t करके मैंने v निकाल लिया, v आ गया u minus u cos omega t. अब मैंने कहा x हमारा जहां पर जीरो हो रहा है, पहली बार जीरो था टी जीरो पे, अगली बार जीरो हुआ है t equal to pi by omega पे, हाँ या ना? वहां पर कॉस ओमेगा टी क्या हो जाएगा माइनस वन, तो v की वैल्यू आ जाएगी टू you. Agreed और नॉट?
हाँ सर।
अब इसी क्वेश्चन को, इसी क्वेश्चन को फिर किया, क्या कह रहा है ये क्वेश्चन? इस क्वेश्चन में इतना तो हमें समझ में आ गया था कि ये डब्बा था, ये डब्बा था और ये नेचुरल लेंथ था, हाँ या ना? और ये कांस्टेंट स्पीड u से जा रहा था और यहां पर इसकी वेलोसिटी जीरो थी, हाँ या ना?
हाँ।
इतना तो तुम्हें सोचना ही पड़ेगा कि मैक्सिमम एनर्जी ऑफ बॉडी कब होएगी, क्योंकि फिर कभी ना कभी ये हो जाएगा एल नॉट प्लस एक्स, तो इधर के एक्स लगेगा, फिर एफ एक्सटर्नल इधर लगेगा, बोलो हाँ। तो सिस्टम को एफ एक्सटर्नल पॉजिटिव वर्क दे रहा है, हाँ या ना? तो जब तक एफ एक्सटर्नल राइट की तरफ लगेगा तब तक सिस्टम की एनर्जी बढ़ेगी।
हाँ।
तो मैंने कहा भाई इधर फोर्स के एक्स लग रहा है और ये एक्सेलरेट कर रहा है, हाँ या ना? तो कभी ना कभी ऐसा होगा कि दोबारा नेचुरल लेंथ पे पहुंचेगा, तो जब दोबारा नेचुरल लेंथ पे पहुंचेगा मतलब ये एल नॉट पे होगा, तो जो ये बॉडी की वेलोसिटी होगी ये v होगी, ये हमारी u से ज्यादा होगी, हाँ या ना? उसके बाद कंप्रेशन आएगा, उसके बाद कंप्रेशन आएगा, उस इंस्टेंट पे एफ एक्सटर्नल जीरो है, इसके बाद एफ एक्सटर्नल की डायरेक्शन चेंज होगी। तो टेक्निकली इतना तो तुम्हें सोचना ही पड़ेगा कि v, कि v इस इंस्टेंट पे निकालना है जब ये नेचुरल लेंथ पे आए, बोलो हाँ।
हाँ सर।
उस इंस्टेंट पे v निकाल दूंगा तो टोटल एनर्जी हो जाएगी सिस्टम की half K zero square plus half m v square. V निकाल लूंगा तो that will be the maximum energy of the system of spring and block. अब एक काम कर दो, ये जो राइट एंड है इसको रेस्ट पे ले लो, रेस्ट पे ले लो। इसको अगर तुम रेस्ट पे लेते हो तो ऐसे होगा, ये रेस्ट पे है तो इसका मतलब इसकी रिलेटिव वेलोसिटी क्या हो गई u, और ये अभी नेचुरल लेंथ पे है, चलेगा।
हाँ।
नेचुरल लेंथ पे वेलोसिटी u दे दूं तो ये कैसे SHM करेगा? हाँ या ना? गया और वापस आया, तो जब ये वापस आ रहा होगा तो इसकी वेलोसिटी इधर की तरफ कितनी होनी चाहिए?
हाँ।
U।
हाँ।
जब ये वापस नेचुरल लेंथ पे आया तो इसकी वेलोसिटी कितनी होनी चाहिए? राइट की तरफ u। लेकिन ध्यान रखना ये वेलोसिटी कैसी है, ये वेलोसिटी विद रेस्पेक्ट टू, ये velocity with respect to this end है ना, ये रेस्ट मान के
हाँ।
इसकी खुद की वेलोसिटी कितनी थी? U। तो विद रेस्पेक्ट टू ग्राउंड कितनी हो जाएगी? Two u।
हाँ।
तो सीधा टोटल काइनेटिक एनर्जी क्या हो जाएगी? हाफ एम ग्राउंड फ्रेम में टू यू का स्क्वायर। ये क्या किया मैंने, आया समझ में?
हाँ आ गया, आ गया।
पक्का?
हाँ।
तो इसे कहते हैं फ्रॉड। ठीक है, ऐसे भी कर सकते हैं। ठीक है, आ गया ना यहां तक, हो गया,
हाँ सर।
गुड।